चलिए हम मान लेते हैं धन पूर्णांक का एक ऋण पूर्णांक से गुणन है, जिसे संख्या रेखा पर इस प्रकार दर्शाया गया है। तीन गुणा ऋण पांच, लेकिन हम इसे यह भी लिख सकते हैं, ऋण पांच जोड़ ऋण पांच जोड़ ऋण पांच बराबर तीन गुणा ऋण पांच। तीन गुणा ऋण पांच बराबर है ऋण पंद्रह। इस प्रकार हम पूरी संख्याओं का गुणा करते हैं और फिर परिणाम से पहले एक ऋण चिन्ह डाल देते हैं। इस प्रकार उनके परिणाम में एक ऋण चिन्ह लगा होता है।